अशोक जी, आपकी टिप्पणी, क्या आपको एक बार फिर चुनाव आयोग ऐसी भूमिका में लग रहा है जो निष्पक्ष तो कतई नहीं है बल्कि बीजेपी के साथ खड़ा नजर आ रहा है? अनम्यूट कर लीजिए जी।
देखिए मुकेश जी, चुनाव आयोग इसके पहले भी थोड़ी बहुत मदद करता आ रहा था, लेकिन एक थोड़ा फेवर नाम की चीज होती थी। चुनाव आयोग कभी पार्टियों के साथ खड़ा होकर चुनाव नहीं लड़ता था। वर्तमान में चुनाव आयोग उत्तर प्रदेश में मुझे बीजेपी के साथ खड़ा होकर चुनाव लड़ता हुआ नजर आ रहा है। जो लगातार जो बातें, जब चुनाव आयोग ने ये घोषणा की कि कोविड के पेशेंट और बुजुर्गों को घर से वोट देने का, बैलेट करने का हम एक नया संकल्प ले रहे हैं, तो ये तभी समझ में आ रहा था कि ये जो बैलेट पेपर है ये इसमें गड़बड़ होना तय है। जहां जहां 60, 70, 100, 200, 300, 400 का चुनाव हार जीत होगा, वहां पता पड़ेगा कि एक बंडल निकल आया है, उसमें 800 वोट है। ये बिहार के चुनाव में हमने देखा, पोस्टल बैलेट में ऐसा हुआ है। क्या मेरे मतदान की जगह कोई और मतदान करके जाता है और मुझे बोला जाता है कि मैं मेरे क्रेडेंशियल दिखाता हूं कि मैं ही अशोक वानखेड़े हूं, ये मेरा है, मुझे मतदान करने का अधिकार है, ये मेरा कार्ड है। उसके बाद बोलते कि आपका मतदान कोई करके निकल गया है। इसके मायने जो उस बूथ पे अधिकारी थे वो सभी के सभी के ऊपर क्रिमिनल केसेस चलने चाहिए, उन्हें कैसा होने दिया? कई जगह पे 2-2, 2,500-2,500 हजार लोग डीलिस्ट हो चुके हैं मतदान की सूची में से। ममता त्रिपाठी पत्रकार है, सभी जानते हैं हम उसको। उसके पति का वोट था, उसका वोट नहीं था। उसने सबको बताया, उन्होंने कहा कि नहीं हम एक्शन लेंगे, आपको कैसा डीलिस्ट किया, ये तो बड़ा गड़बड़ मामला हो गया। ऐसे नोएडा में 1000 2000 मतदान है कि जो बूथ उस पर्टिकुलर सेक्टर बूथ पे डीलिस्ट किए गए हैं वो उस एरिया में, और वो चिन्हित है कि ये बीजेपी के मतदाता हो नहीं सकते। यदि लिस्टिंग के तरफ से बंगाल में क्यों नहीं हुआ और बिहार में क्यों हुआ? क्योंकि मुझे लगता है कि यदि सरकार आपकी हो तो आप कर्मचारियों से ये काम करवा सकते हैं। बिहार में इनकी सरकार थी तो ये करवा गए, बंगाल में ममता की सरकार थी, जिन अधिकारियों ने इनके ये हथकंडे चलने नहीं दिए, नहीं तो चुनाव आयोग तो चुनाव वहां भी लड़ने पहुंच गया। क्या प्रधानमंत्री का एएनआई द्वारा लिया गया इंटरव्यू ये चुनाव आचार संहिता की धज्जियां नहीं उड़ा रहा था? ऐसा ही एक राहुल गांधी का इंटरव्यू बीच में रोका गया था क्योंकि वो चुनाव का समय पर प्रचार का समय खत्म हो गया, आप नहीं बोल सकते।
लेकिन ऐसी कई चीजें हैं, चुनाव आयोग आंख बंद करके बैठा नहीं है। चुनाव आयोग बीजेपी के साथ कंधे पे कंधा लगा के चुनाव लड़ रहा है और शायद देश की आजादी के बाद पहली बार हुआ कि चुनाव आयोग पे हत्या का मुकदमा क्यों नहीं चलाया जाए। चुनाव आयोग को हत्यारा घोषित किया हाईकोर्ट, मद्रास हाईकोर्ट के जज ने। और जब ये सुप्रीम कोर्ट पहुंचे कि वो टिप्पणी को वापस करो, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये टिप्पणी होनी नहीं चाहिए थी, ऐसी टिप्पणी हाईकोर्ट ने करनी नहीं चाहिए। लेकिन जो मंजर हाईकोर्ट के सामने है, जो चीजें हाईकोर्ट के सामने हैं, उससे हाईकोर्ट में भी जज एक इंसान होता है, उसके भी मुंह से ऐसे शब्द निकलते हैं, इसलिए हम वो टिप्पणी निकालने के लिए नहीं बोलते। इतना बड़ा जूता खाने के बाद भी यदि ये तमीज अपने आप को इलेक्शन कमीशन कहते हैं और निष्पक्ष कहते हैं, तो शायद फिर निष्पक्षता की परिभाषा फिर से परिभाषित करनी होगी।
बिल्कुल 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 ठीक है जी,
यह फेवर नहीं कर रहा है, यह बीजेपी के साथ एक कदम आगे चल के चुनाव लड़ रहा है। ये बार बार दिखाई दे रहा है। पहले फेज में जो भयानक मंजर हुआ, एक बूथ नहीं है जहां पे मशीनों की कंप्लेंट नहीं है, लोगों के वोट किसी और ने डाले, लोगों को मारा पीटा गया, पीठासीन अधिकारियों पे यदि वो सुनता नहीं तो उस पर हाथ उठाया गया। ये तमाम बातें आई है सामने।
बिल्कुल बिल्कुल शीतल जी,
एफआईआर दर्ज करने से क्या होता है, कितने लोगों को सजा हो गई?
बिल्कुल।